हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई हेल्थी रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ पालक के डोसे की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे हम सांभर और नारियल की चटनी के साथ सर्व करेंगे। ये डोसा बहुत ही ज़्यादा हेल्थी होने के साथ साथ बहुत ही करारा भी होता है। चलिए तो डोसा बनाना हम शुरू करते हैं। और उससे पहले यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। पालक का डोसा है, इसलिए सबसे पहले हम पालक लेंगे। पालक को अच्छे से हमने धुल लिया है। इधर एक कढ़ाई में पानी गर्म हो गया, उसमें हम पालक को डाल देंगे। एक मिनट के लिए इसे ढक देते हैं। एक मिनट हो गया, पालक हमारी बॉयल हो गई। ज़्यादा पालक को नहीं उबालेंगे, नहीं तो पालक का हरा कलर बिल्कुल चला जाएगा। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसे ग्राइंडर में पीस लेंगे। पालक ठंडी हो चुकी है, इसको अब हम पीस लेते हैं। ये लीजिए, पालक की प्यूरी बनकर तैयार हो गई। अब हम डोसे का बैटर बनाएंगे। ये एक बाउल हमने सूजी ली है और सूजी का आधा हमने दही लिया है। अगर माप से कहें तो ये छः बड़े चम्मच दही है। बिना पानी डाले ही पहले हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं, फिर जितनी ज़रूरत होगी हम इसमें पानी डालेंगे। अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। इसको आधे घंटे के लिए हम ढक देंगे, जिससे सूजी हमारी फूल जाए। आधा घंटा हो चुका है और ये देखिए बैटर पहले से बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, क्योंकि इसमें सूजी फूल चुकी है। अब इसको एक ग्राइंडर में डालकर हम पीस लेंगे। इससे जो डोसे बनेंगे वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। ये देखिए, हमने इसको बिल्कुल बारीक पीस लिया है। वापस से उसी बर्तन में बैटर को हम निकाल लेते हैं।
और अच्छे से एक मिनट के लिए चलाते हुए मिक्स करेंगे, जिससे डोसे का बैटर स्मूथ बन जाए। अब इसमें पालक की प्यूरी को डाल देंगे। और अच्छे से चलाते हुए एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स करेंगे। नमक डालेंगे, नमक को भी मिक्स कर लेते हैं। डोसा हमारा बहुत ही कुरकुरा बने, इसके लिए हम इसमें चावल का आटा मिक्स करेंगे। जितना हमने दही डाला था उतना ही हमने यहाँ पर चावल का आटा लिया है, यानी कि छः बड़े चम्मच। चावल के आटे को भी एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए हम मिक्स कर लेंगे। चावल का आटा डालने से बैटर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। थोड़ा सा पानी डालकर बैटर को थोड़ा सा पतला कर लेंगे। और ये देखिए, डोसे का बैटर बिल्कुल तैयार हो गया। ये ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा ही है। अब चलिए डोसा बनाना शुरू करते हैं। गैस पर तवा हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। तवा बहुत तेज़ गर्म हो चुका है। तेल से इसको हम ग्रीस कर लेते हैं। ये गैस की फ्लेम मीडियम करके पानी के छींटे मारेंगे और इसको कुछ ठंडा करेंगे। तवे के बीच में dosa batter रखेंगे और इसे चम्मच से फैलाते हुए डोसा तैयार कर लेते हैं। जब ये ऊपर से बिल्कुल सूख सा जाए तब इसमें हम एक कट लगाते हैं और डोसे को सिकने देंगे। डोसा जब नीचे से अच्छे से सिक जाए तब इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। आपको देखने से लग रहा होगा कि डोसा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। और लीजिए, एक डोसा हमारा बनकर तैयार हो गया। इसी तरह से सारे डोसे बनाकर हमने तैयार कर लिए हैं। इन्हें हमने सांभर और नारियल की चटनी के साथ सर्व किया है। दोनों की रेसिपी हम पहले ही शेयर कर चुके हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सारे डोसे इसी तरह से बनाएं, आप रोल करके भी डोसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये रेसिपी? अगर रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.